स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study seekers में। आज हम डिस्कस करेंगे 1 सितंबर 2022 के current affairs, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगी, और इसके साथ ही लास्ट में हम प्रीवियस डे के रिवीजन्स भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उदयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड में खेल को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री उदयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू किया है। इस योजना के तहत उत्तराखंड सरकार 8 से 14 वर्ष के बच्चों को पंद्रह हज़ार रुपये खेल छात्रवृत्ति के रूप में देगी। हम आगे बढ़ें और बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। उत्तराखंड के राज्यपाल गुरमीत सिंह हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं। उत्तराखंड के फोक डांसेज हैं Chhapeli dance, Chholiya dance, Langveer dance, Pandav dance, Bardanati dance. Uttarakhand के फेस्टिवल्स हैं हरेली फेस्टिवल, फूलदेई फेस्टिवल और हिल यात्रा फेस्टिवल। उत्तराखंड का नेशनल पार्क है Rajaji national park, Ramganga national park, Govind Pashu Vihar national park, Gangotri national park, Nanda Devi national park. Uttarakhand में विधानसभा सीटों की संख्या है सत्तर, लोकसभा सीटों की संख्या है पाँच, राज्यसभा सीटों की संख्या है तीन। उत्तराखंड का स्टेट एनिमल है मस्क डियर, स्टेट बर्ड है हिमालयन मोनल, स्टेट फ्लावर है ब्रह्म कमल, स्टेट ट्री है बुरांस। आइए देखते हैं उत्तराखंड के हाल ही के current affairs. उत्तराखंड में मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना चलाया गया है। उत्तराखंड में चार धाम परियोजना की शुरुआत की गई है। भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क उत्तराखंड के माना में खोला गया है। भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र उत्तराखंड में खोला गया है। भारत का पहला मॉस गार्डन उत्तराखंड में खोला गया है। ऋतु खंडूरी उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है। आसन बैराज उत्तराखंड का पहला रामसर स्थल है। पशुपालन और डेयरी विभाग ने उत्तराखंड में वन हेल्थ प्रोजेक्ट शुरू किया है। उत्तराखंड में भ्रष्टाचार रोधी ऐप दस चौंसठ लॉन्च किया गया है। भारत के पहले जीआई बोर्ड की स्थापना उत्तराखंड करेगा। स्वास्थ्य क्षेत्र में ड्रोन का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड है। एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना उत्तराखंड में की गई है। हाल ही में उत्तराखंड में दुर्लभ मांसभक्षी पौधे की खोज की गई है। उत्तराखंड नई शिक्षा नीति को प्री प्राइमरी स्तर पर लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एनएचपीसी दूगर पन बिजली परियोजना का विकास किस स्थान पर करेगी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चंबा, हिमाचल प्रदेश। हम बात करें एनएचपीसी की, तो एनएचपीसी की फुल फॉर्म है national hydro power corporation limited. इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। इसका मुख्यालय फरीदाबाद हरियाणा में है। हम आगे बढ़ें और बात करें हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है। यहाँ के गवर्नर राजेंद्र आर्लेकर हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं। हिमाचल प्रदेश के फोक डांसेज हैं माला डांस, नाती डांस, राक्षस डांस, दलसोम डांस और चलम्बा डांस। हिमाचल प्रदेश का नेशनल पार्क है Indre Kila national park, Simbalbara national park, great Himalayan national park, Pin valley national park और खीर गंगा नेशनल पार्क। हिमाचल प्रदेश का फेस्टिवल है कुल्लू दशहरा, हालदा फेस्टिवल, साजो फेस्टिवल और लादरचा फेस्टिवल। हिमाचल प्रदेश में दर्रे पाए जाते हैं बारालाचा ला दर्रा, रोहतांग दर्रा और सिपकीला दर्रा। हिमाचल प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या है अड़सठ, लोकसभा सीटों की संख्या है चार, राज्यसभा सीटों की संख्या है तीन। हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल है स्नो लेपर्ड, स्टेट बर्ड है वेस्टर्न ट्रेपोगन, स्टेट फ्लावर है पिंक रोडोडेंड्रॉन, स्टेट ट्री है देवदार। आइए देखते हैं हिमाचल प्रदेश से हाल ही के current affairs को। तो हिमाचल प्रदेश व्यवस्थित ढंग से दालचीनी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य है। भारत के पहले मॉन्क फ्रूट की खेती हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में शुरू की गई है। घरों में 100 परसेंट एल कनेक्शन देने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश हरियाणा के साथ मिलकर आदि बद्री बांध का निर्माण करेगा। नौवीं महिला आइस हॉकी का आयोजन लाहौल स्पीति में किया गया है। हाल ही में लाहौली मोजे और दास्ताने को जीआई टैग मिला है। हिमाचल प्रदेश के काजा में विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित ई व्हीकल चार्जिंग स्टेशन खोला गया है। हिमाचल प्रदेश ने कक्षा नौ से बारह के पाठ्यक्रम में श्रीमद् भागवत गीता को शामिल किया है। हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपियन यूनियन का जीआई टैग दिया गया है। ड्रोन के लिए पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है। हट्टी समुदाय हिमाचल प्रदेश में निवास करती है। हिमाचल प्रदेश के मंडी में नागचला हवाई अड्डे का विकास किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय साहित्य उत्सव उन्मेष शुरू किया गया है। उत्तर भारत का पहला बम्बू विलेज हिमाचल प्रदेश में बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश में सिंगल यूज प्लास्टिक बाईबैक योजना शुरू किया गया है। वाहन ट्रैकिंग शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश के काजा में विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित जिम खोला गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। टाटा स्टील ने पंजाब सरकार के साथ किस स्थान पर स्टील प्लांट लगाने के लिए समझौता किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए लुधियाना। हम आगे बढ़ें और बात करें पंजाब की, तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। यहाँ के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री भगवंत मान हैं। पंजाब के फोक डांसेज हैं Bhangra dance, Giddha dance, Sammi dance, Kikli dance और जागो डांस। पंजाब के फेस्टिवल हैं Baisakhi festival, Hola Mohalla festival, Lohri festival, Teeyan festival और छप्पर मेला। पंजाब में विधानसभा सीटों की संख्या है 117, लोकसभा सीटों की संख्या है 13, राज्यसभा सीटों की संख्या है सात। पंजाब का स्टेट एनिमल है ब्लैक बक, स्टेट बर्ड है बाज, स्टेट फ्लावर है ग्लेडियोलस, स्टेट ट्री है बनियान। आइए देखते हैं पंजाब से हाल ही के current affairs को। पंजाब में मेरा काम मेरा मान योजना चलाया गया है। यूनेस्को ने सारागढ़ी की लड़ाई को विश्व की आठ महानतम लड़ाइयों में शामिल किया है। मलेरकोटला पंजाब का नया जिला बना है। पंजाब में उड़ान योजना चलाया गया है। पंजाब में मिशन क्लीन लॉन्च किया गया है। पंजाब में भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन शुरू किया गया है। हाल ही में पंजाब में लोक मिलनी प्रोग्राम चलाया गया है। पंजाब ने ई स्टाम्प जारी किया है। हाल ही में पंजाब में एक विधायक एक पेंशन योजना लागू किया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
दसवीं नेशनल मैरीटाइम सर्च और रेस्क्यू सारेक्स 2022 अभ्यास किसके द्वारा आयोजित की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, भारतीय तटरक्षक बल। भारतीय तटरक्षक बल ने दसवीं नेशनल मैरीटाइम सर्च और रेस्क्यू अभ्यास चेन्नई तमिलनाडु में किया है। हम बात करें भारतीय तटरक्षक बल की तो इसकी स्थापना 1 फरवरी 1977 में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके प्रमुख हैं वी एस पठानिया। हम आगे बढ़ें और बात करें भारत के प्रमुख युद्ध अभ्यास की तो भारत उदार शक्ति एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के मध्य होता है। युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के मध्य होता है। संप्रीति एक्सरसाइज भारत और बांग्लादेश के मध्य होता है। दस्तलिक एक्सरसाइज भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य होता है। वज्र प्रहार एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के मध्य होता है। सूर्य किरण एक्सरसाइज भारत और नेपाल के मध्य होता है। काजिंद एक्सरसाइज भारत और कजाकिस्तान के मध्य होता है। लामथिया एक्सरसाइज भारत और सेशल्स के मध्य होता है। मित्र शक्ति एक्सरसाइज भारत और श्रीलंका के मध्य होता है। गरुण शक्ति एक्सरसाइज भारत और इंडोनेशिया के मध्य होता है। धर्म गार्जियन एक्सरसाइज भारत और जापान के मध्य होता है। नोमेडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के मध्य होता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सुमंगलीला महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मणिपुर। हम आगे बढ़ें और बात करें भारत के महत्वपूर्ण फेस्टिवल्स की तो थाईपुसम तमिलनाडु में मनाया गया है। मांडू फेस्टिवल मध्य प्रदेश में मनाया गया है। बाथुकम्मा फेस्टिवल तेलंगाना में मनाया गया है। ट्रोगाया फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया है। नाडा हब्बा फेस्टिवल कर्नाटक में मनाया गया है। डेजर्ट महोत्सव राजस्थान में मनाया गया है। पुष्कर महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मेघालय में मनाया गया है। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया गया है। कंबाला महोत्सव कर्नाटका में मनाया गया है। हेरात महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। डोल उत्सव पश्चिम बंगाल में मनाया गया है। मेदरम यात्रा तेलंगाना में मनाया गया है। ट्यूलिप महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। बिहू फेस्टिवल असम में मनाया गया है। सिगमो महोत्सव गोवा में मनाया गया है। धनु यात्रा उड़ीसा में मनाया गया है। गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र में मनाया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में फिल्म फेयर अवार्ड्स का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सड़सठवां। बात करें फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है शेरशाह को। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है विष्णुवर्धन को शेरशाह मूवी के लिए। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है रणवीर सिंह को 83 मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है कृति सेनन को मिमी फिल्म के लिए। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है पंकज त्रिपाठी को मिमी फिल्म के लिए। बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है साई तमानकर को मिमी फिल्म के लिए। अब बात हुई है अवार्ड्स की, तो हम नेशनल अवार्ड्स और ऑस्कर अवार्ड्स को क्यों छोड़ें? आइए अब हम देखते हैं नेशनल अवार्ड्स को। तो नेशनल अवार्ड्स में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है सोरा राय पोटरू को। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है सैची को अयप्पनम कोसियम मूवी के लिए। Best popular film providing wholesome entertainment का अवार्ड मिला है तानाजी को।
बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है सूर्या को सोराराई पोटरू फिल्म के लिए और अजय देवगन को तानाजी मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है अपर्णा बाला मुरली को सोराराई पोटरू फिल्म के लिए। हम बात करें ऑस्कर अवार्ड्स की तो ऑस्कर अवार्ड्स में बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला है कोडा को। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है जेन चैंपियन को the power of the dog movie के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है जेसिका चेस्टेन को the eyes of a Tammy Faye film के लिए। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है बिल स्मिथ को किंग रिजल्ट मूवी के लिए। बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है ड्राइव माई कार, जापान की फिल्म है। बेस्ट एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है एकांटो को। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने सस्टेनेबल एविएशन टेक के लिए किस देश के साथ करार किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी स्वीडन। हम बात करें एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तो इसका गठन 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानबे में किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके अध्यक्ष हैं संजीव कुमार। हम आगे बढ़ें और बात करें स्वीडन की तो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है। स्वीडन की मुद्रा है स्वीडिश क्रोना। स्वीडन की संसद को रिक्सडॉग कहते हैं। स्वीडन की प्रधानमंत्री है मैगडलना एंडरसन। आइए देखते हैं स्वीडन का map. स्वीडन स्कैंडिनेवियन कंट्री है। स्वीडन बॉर्डर शेयर करता है फिनलैंड और नॉर्वे से। स्कैंडिनेवियन कंट्री में पांच कंट्री आते हैं। एक है आइसलैंड, दूसरा है नॉर्वे, तीसरा है स्वीडन, चौथा है फिनलैंड, पांचवा है डेनमार्क। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मर्सिडीज बेंज इंडिया ने किसे अपना प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी संतोष अय्यर। हम आगे बढ़ें और बात करें हाल ही में हुई महत्वपूर्ण नियुक्तियों की तो मनोज कुमार को अध्यक्ष बनाया गया है खादी विकास और ग्राम उद्योग आयोग का। रेणु सिंह को निदेशक बनाया गया है वन शोध संस्थान का। विनय मोहन क्वात्रा को विदेश सचिव बनाया गया है। शांति श्री धुलीपुड़ी को कुलपति बनाया गया है जेएनयू का। मनोज सोनी को अध्यक्ष बनाया गया है संघ लोक सेवा आयोग का। पमिला जसपाल को सीएफओ बनाया गया है ओएनजीसी का। तरुण कपूर को सलाहकार बनाया गया है पीएम मोदी का। अजय कुमार सूद को प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया है। विवेक रुसिया को कल्याण आयुक्त बनाया गया है। निधि छिब्बर को अध्यक्ष बनाया गया है सीबीएसई का। प्रदीप कुमार मोहंती को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है लोकपाल के अध्यक्ष का। राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है। नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं सीएसआईआर की। राजेश गेरा महानिदेशक बनाए गए हैं राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के। रंजना प्रकाश देसाई अध्यक्ष बनाई गई हैं प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की। परमेश्वरन अय्यर सीईओ बनाए गए हैं नीति आयोग के। पीयूष गोयल सीईओ बनाए गए हैं नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के। समीर वी कामत अध्यक्ष बनाए गए हैं डीआरडीओ के। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो इसका सही आंसर है option A James Anderson. James Anderson England के तेज गेंदबाज हैं। इन्होंने नौ सौ इक्यावन विकेट लिया है। अब आप एक बात इस क्वेश्चन से ये ध्यान रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं मुथैया मुरलीधरन। और जब पूछ ले आपसे कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन है? तो आपका आंसर होगा जेम्स एंडरसन। और अगर आपसे पूछता है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज, तो फिर आपका आंसर होगा मुथैया मुरलीधरन। हम आगे बढ़ें और बात करें खेल से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs की, तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा। दूसरा खेलो यूनिवर्सिटी गेम जैन यूनिवर्सिटी ने जीता है। हर्षदा गरुड़ ने स्वर्ण पदक जीता है आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व कप में। भारत ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। केरल ने संतोष ट्रॉफी जीती है। हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी जीता है। थॉमस कप जीता है भारत ने। निखत जरीन ने स्वर्ण पदक जीता है विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2022 जीता है। भवानी देवी ने कॉमनवेल्थ फेंसिंग चैंपियनशिप जीता है। उबेर कप जीता है दक्षिण कोरिया ने। आर प्रज्ञानंद ने रिक जैविक चेस टूर्नामेंट जीता है। सुपरनोवाज ने वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज जीता है। इंडिया ने कांस्य पदक जीता है हॉकी एशिया कप में। राफेल नडाल ने फ्रेंच ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच ने विंबलडन ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत ने इकसठ पदक जीते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय वेल शार्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 30 अगस्त। इस बार की थीम है the future of our shark, guardian of our seas. बात करें अगस्त के महत्वपूर्ण दिनों की, तो 1 अगस्त को वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया जाता है। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया जाता है। 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस और विश्व शेर दिवस मनाया जाता है। 12 अगस्त को विश्व हाथी दिवस, विश्व संस्कृति दिवस और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया जाता है। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया जाता है। 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। 19 अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस और विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है। 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया जाता है। 23 अगस्त को इंट्रानॉट डे मनाया जाता है। 26 अगस्त को महिला समानता दिवस मनाया जाता है। चलते हैं अपने कल के रिवीजन्स पर। मध्य भारत के पहले टॉय क्लस्टर का विकास कहाँ होगा? तो इसका सही आंसर है इंदौर, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग ने किस केंद्र शासित प्रदेश में 500 अटल टिंकरिंग लैब खोलने की घोषणा किया है? तो इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले का विकास पर्यटन स्थल के रूप में करने की घोषणा किया है? तो इसका सही आंसर है कन्नौज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मारबत उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है नागपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में जारी रिपोर्ट के अनुसार एशिया प्रशांत क्षेत्र में टेक हब के रूप में शीर्ष स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर है बीजिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोधकर्ताओं ने भारत और किस देश में लंबी उंगलियों के चमगादड़ की नई प्रजाति की खोज की है? तो इसका सही आंसर है श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में निर्मित सबसे बड़े तरल हाइड्रोजन टैंक को किस देश में भेजा गया है? तो इसका सही आंसर है दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही आंसर है अकाने यामागुची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ का कार्यकारी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है आदिल सुमरीवाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर वर्ष राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है 30 अगस्त। आप लोगों से कल का सवाल था नीति आयोग ने किस जिले को सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? तो इसका सही आंसर है हरिद्वार। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में मारबत उत्सव कहाँ मनाया गया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज के क्लास की पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको आज के क्लास से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन या डाउट होता है तो आप हमारे Instagram अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको हमारी आज की यह क्लास अच्छी लगी होगी। और डेली ऐसे इंपॉर्टेंट current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।